नमस्कार, अभिवादन स्वीकार कीजिए हरप्रीत कौर का। आप देख रहे हैं योग पर आधारित हमारा ये विशेष कार्यक्रम योगशक्ति। ये कार्यक्रम हम आपके लिए लेकर आते हैं आयुष मंत्रालय भारत सरकार के Morarji Desai National Institute of Yoga और NCERT के सौजन्य से। इस कार्यक्रम का सजीव प्रसारण, जी हाँ, लाइव ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं हमारे ई विद्या चैनल्स नंबर 6 से चैनल नंबर 12 पर और साथ ही साथ हमारे YouTube channel NCERT official पर। और आज का हमारा टॉपिक है हमेशा की तरह बहुत ही relevant, yogic management for arthritis. हम सब जानते हैं, हमने टर्म भी सुनी है और चाहे घर में बुजुर्ग हों या फिर आज तो किसी भी एज के लोग जनरली कंप्लेन करते हैं कि घुटनों में दर्द है या फिर हड्डियों की प्रॉब्लम है, या हम कई बारी देखते हैं कि मसल पुल हो गया, चलने में दिक्कत है, स्वेलिंग है। वेल, बहुत सारी चीज़ें हैं जो जॉइंट पेन से बेसिकली रिलेटेड है। तो क्या है अर्थराइटिस और इसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं, कैसे इन्हें प्रिवेंट किया जा सकता है, और जो योगासन और क्रियाएं आज हम करने वाले हैं क्या वो सिर्फ प्रिवेंटिव मेजर्स हैं, प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, या फिर जब आप इस समस्या से जूझ रहे हैं तब भी आप ये योगासन, ये क्रियाएं कर सकते हैं। इन सभी सवालों के जवाब हम लेंगे हमारे एक्सपर्ट से। लेकिन सबसे पहले तो हम आपको ये बताना चाहेंगे कि एक लाइव और इंटरैक्टिव सेशन है। इसका मतलब कि आप भी हमारे इस सेशन का हिस्सा बन सकते हैं। आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। नोट कर लीजिए हमारा फ़ोन नंबर जो है double eight double zero double four zero double five nine. अगर आप अपने क्वेश्चंस, सजेशंस, feedback email के माध्यम से हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमारा Email ID है M D N I Y at yahoo dot co dot in. इसके अलावा अगर आप हमसे इंस्टेंटली जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वक्त हमें देख रहे हैं लाइव हमारे YouTube channel NCERT official पर। तो आप कमेंट सेक्शन में जाके या फिर आप लाइव चैट बॉक्स में जाके भी अपने क्वेश्चंस टाइप करके हमें भेज सकते हैं। आप किसी पर्टिकुलर, you know element पर या पर्टिकुलर टॉपिक पर अगर योग के सेशंस चाहते हैं तो आप वो भी मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं हमारे दो खास मेहमानों से। सबसे पहले बात करते हैं हमारे योग इंस्ट्रक्टर की। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं मिस रुद्राक्षी तोमर। मैम स्वागत है आपका। हम आपको बता दें कि मैम जूनियर रिसर्च फेलो हैं in Council of Scientific and Industrial Research, that is CSIR। और योग डेमोन्स्ट्रेटर की बात करें तो आज हमारे साथ हैं मिस्टर पुलकित नारायण। स्वागत है आपका। आप एमएससी स्टूडेंट हैं from MDNIY, that is Morarji Desai National Institute of Yoga.
तो चलिए हम सेशन में अब आगे बढ़ते हैं। मैं एक बार फिर आपको बताना चाहूँगी आज का टॉपिक जो है योगिक मैनेजमेंट फॉर आर्थराइटिस। तो मैम, अर्थराइटिस एक बहुत ही ब्रॉड टर्म है, जैसा कि हम अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस भी कर रहे थे, लेकिन हमारे बहुत से ऐसे व्यूअर्स हैं जो बहुत इसे नैरो सेंस में जानते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में हमें बताएं कि अर्थराइटिस क्या है, किस तरह की चीज़ें कवर करता है और क्या ये किसी भी एज में किसी को भी हो सकता है?
जी, बहुत ही अच्छा सवाल है। शुरू करते हैं हम अर्थराइटिस के बारे में ही जानने से। अर्थराइटिस क्या है? अर्थराइटिस कोई एक पर्टिकुलर डिजीज़ नहीं है, ये एक ये एक अम्ब्रेला टर्म है जो कि डिफरेंट जॉइंट पेन के लिए यूज़ किया जाता है। कौन से जॉइंट्स? आपके बॉडी में 350 अप्रॉक्स जॉइंट्स हैं जो कि किसी को भी इफ़ेक्ट कर सकता है अर्थराइटिस। कौन से मैक्सिमम जॉइंट्स को इफ़ेक्ट करता है? आपका रिस्ट हो गया, आपके फिंगर टिप्स के जॉइंट्स हो गए, या फिर आपके फीट हो गए, एंकल हो गए, नीज़ हो गए, एल्बो, ये बेसिक जॉइंट्स को यूजुअली इफ़ेक्ट करता है। और क्योंकि इसके डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ हैं, इसी से इसके टाइप्स भी डिस्क्राइब होते हैं। तो जानते हैं कितने टाइप्स का अर्थराइटिस होता है। सबसे पहले जुवेनाइल अर्थराइटिस है। जुवेनाइल अर्थराइटिस यानी ये 16 साल से कम उम्र के बच्चों को होता है। सोराइटिक अर्थराइटिस है, जिन्हें सोराइसिस की प्रॉब्लम होती है वो ये अर्थराइटिस डेवलप कर सकते हैं, हो सकता है कि उन्हें ये डेवलप हो जाए। इसके बाद आता है आपका पोस्ट ट्रोमैटिक अर्थराइटिस, यानी कि कोई भी इंजरी हो गई है या आप कहीं से गिर गए हैं तो हो सकता है आपके जॉइंट पे इफ़ेक्ट पड़ जाए और डिसएलोकेट हो जाए जॉइंट, तो भी अर्थराइटिस हो सकता है। और मोस्ट कॉमन अर्थराइटिस जिसका आपने नाम ही सुना होगा, ओस्टियोआर्थराइटिस, ये एज बढ़ते बढ़ते होता है। अ, देख सकते हैं आप 50 साल से ऊपर के लोग को आमतौर पे ये इफ़ेक्ट करता है। और नेक्स्ट है रूमेटॉइड अर्थराइटिस, ये भी बहुत कॉमन है लोगों में, ज़्यादातर वुमेंस में देखा जाता है ये अर्थराइटिस। और इसी के साथ साथ इन्फेक्शन से भी अर्थराइटिस हो सकता है, यानी कि सेप्टिक अर्थराइटिस। तो इतने सारे इसके टाइप्स हैं। तो इसी इसी के साथ साथ इतने सारे टाइप्स की वजह से इसके डिफरेंट सिम्टम्स भी हैं। सिम्टम्स में देखा जाता है यूजुअली आपको पेन होता है, जॉइंट पेन। जॉइंट पेन नहीं है तो स्वेलिंग हो सकती है उसके आसपास, स्वेलिंग नहीं है तो नमनेस, टेंडरनेस अराउंड जॉइंट रह सकता है। आपको अगर कोई भी जॉइंट में आपको लग नहीं रहा पेन है, लेकिन आप टच करेंगे तो सेंसिटिव है वो जॉइंट। साथ ही साथ रेंज ऑफ मोशन कम हो जाता है। जैसा कि आप अगर हाथ अपना 360 घुमा रहे हैं या फिर थोड़ा बहुत घुमा रहे हैं तो हो सकता है आप पूरा रेंज ऑफ मोशन कवर ना कर पाएँ। तो ये सारे इसके छोटे-छोटे सिम्टम्स थे। इसके सिम्टम्स से कैसे निजात पाई जाएगी, शुरू करते हैं हम योगा अभ्यास से। इसके सिम्टम्स आज देखेंगे हम, इसके सिम्टम्स कैसे आ, कम कर सकते हैं हम इस, आ, क्योंकि आम तौर की ज़िंदगी आपकी इफ़ेक्ट हो सकती है इसके सिम्टम्स की वजह से। आप डेली बेसिस की एक्टिविटी जो होती हैं वो इफ़ेक्ट होती हैं। तो चलिए योगा अभ्यास की तरफ चलते हैं। सबसे पहले शुरू करेंगे प्रार्थना से।
प्रार्थना के लिए बैठ जाएं किसी भी स्थिति में। आसन लें, पद्मासन, अर्ध पद्मासन या फिर सुखासन। हाथों की नमस्कार मुद्रा वक्षस्थल के आगे। आंखें कोमलता से बंद करें, कमर व गर्दन देख जाएं, सीधी हो। दोनों नितंबों पे समान वजन बटा हो। एक ओम उच्चारण के बाद प्रार्थना से शुरू करेंगे। भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनूभिः व्यशेम देवितं यदायु। ॐ शांति शांति शांति। प्रार्थना के भाव को मन में आत्मसात करें। धीरे से हाथों में घर्षण करें। हथेलियां गर्म होने पे कप शेप बनाते हुए आंखों के ऊपर रखें, अंदर ही अंदर आंखें झपकाएं और धीरे से वापस आ जाएं। चलिए शुरू करते हैं हम पवन मुक्त आसन श्रृंखला से। हम आसनों की अभ्यास शुरुआत में नहीं करेंगे, हम पवन मुक्त आसन श्रृंखला से कर रहे हैं, तो उसके लिए स्थिति ले लेंगे। दंडासन में आ जाएं, पैर सीधे, कमर सीधी। पवन मुक्त आसन श्रृंखला आपका एंटी रूमेटॉइड सीरीज़ के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहला है पादा उंगली नमन। पादा उंगली नमन के लिए कमर व गर्दन सीधी रखें। हाथों की उंगलियां आपकी पीछे की तरफ रहेंगी कमर से, ताकि आपके कमर को सपोर्ट मिले। शुरू करेंगे। श्वास भरते हुए पैरों की उंगलियों को पीछे की तरफ लाएंगे, श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ। यह अभ्यास अपनी सेल्फ प्रैक्टिस में आप पाँच से छः बार कर जाएंगे। अभी हम दो से तीन बार ही करेंगे और वापस मध्य में धीरे से वापस आ जाएं। अगला अभ्यास है गुल्फ नमन। उसके लिए श्वास भरते हुए एंकल्स को पीछे ले जाएं और श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ। पूरा श्वास भरें, पीछे की तरफ ले जाएं और श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ। ध्यान दें आपके घुटने इसमें मुड़े ना, सीधे रहें। तीन से चार बार होने के बाद धीरे से वापस मध्य में आ जाएंगे।
अगला अभ्यास है गुल्फ चक्र, यानी गुल्फ से हम एक चक्र बनाएंगे। घुमाएंगे श्वास भरते हुए राइट साइड से और श्वास छोड़ते हुए उल्टी तरफ से आगे की ओर। पूरा चक्र बनाएंगे जितना हो सके। हो सकता है शुरुआत में आपसे कम चक्र बने, लेकिन जितना अभ्यास हो सके उतना करेंगे। ध्यान दें उंगलियों में हलन चलन नहीं होगा, सिर्फ एंकल से रोटेशन होगा। पूरा चक्र होने के बाद धीरे से वापस आ जाएंगे। यहीं से ही बल बढ़ते हैं गुल्फ घूर्णन की तरफ। उसके लिए अपना पैर उठाएं, जंघा पे रखेंगे। एक हाथ से एंकल पकड़ लेंगे, दूसरे हाथ से उंगलियों को इंटरलेस कर लेंगे अपने पंजे से। यहीं से ही घुमाएंगे, पूरा चक्र बनाएंगे। एड़ी, एड़ी को ना घुमाएंगे, ना घुमाएं, सीधा अपने पंजे को घुमा जाएं पूरा क्लॉकवाइज। दो से तीन बार होने के बाद एंटी क्लॉकवाइज भी कर जाएंगे। इस अभ्यास में आप जितना घुमा पाएँ उतना घुमाएं, क्योंकि हो, होता क्या है, आप जब क्लॉकवाइज घुमा रहे होते हैं, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे होते हैं स्वतः, तो हो सकता है इतना मोशन ना हो, हाथों की मदद से ज़्यादा कर जाएं। दूसरी तरफ से भी कर जाएंगे, मध्य में आएँ, दूसरे पैर को उठा के कर जाएं। उसी प्रकार पे से जंघा पे रखेंगे और पूरा चक्र बनाएंगे। श्वास लेते रहें, श्वास प्रश्वास चलता रहे और धीरे से वापस मध्य में। अगला अभ्यास जानु नमन। जानु नमन के लिए आप जंघा के नीचे अपने हाथ रखेंगे, एक पैर उठाएं, जंघा के नीचे हाथ रखें, उंगलियां आपस में मिला लें। श्वास छोड़ते हुए घुटने को ले आएं छाती वाले भाग के पास, श्वास भरते हुए आगे की तरफ। ध्यान दें घुटना सीधा हो जाए, कमर झुके ना। वापस श्वास छोड़ते हुए छाती की तरफ, श्वास भरते हुए आगे की ओर। ये क्रिया है, मूवमेंट होता रहेगा। ध्यान दें हर बार घुटना सीधा करने का प्रयास करें और कमर सीधी रखें। तीन से चार बार होने के बाद हम आ रहे हैं वापस मध्य में। यहीं से ही दूसरे पैर को पकड़ लेंगे, जंघा के नीचे उंगलियां रखें, श्वास भरते हुए आगे की तरफ, श्वास छोड़ते हुए छाती की ओर। तीन से चार बार कर जाएंगे। सेल्फ प्रैक्टिस में से कम से कम आप दस बार भी कर सकते हैं। तीन से चार बार होने के बाद हम इसे ला रहे हैं मध्य में। यहीं से ही बढ़ेंगे जानु चक्र की ओर। जानु चक्र के लिए दोनों थाइस के नीचे आपके हाथ होंगे, उंगलियां आपस में मिला लें, सपोर्ट देंगे। अपने एब्स मसल को इसमें टाइट रखना है, कमर पूरी सीधी रखें। श्वास भरते हुए आगे की ओर पैर उठा दें, उसी प्रकार से जैसे पहले उठाए थे। श्वास छोड़ते हुए घुटने छाती की ओर।
पूरा चक्र बनाएंगे, श्वास भरते हुए आगे की ओर, श्वास छोड़ते हुए छाती की ओर। सेल्फ प्रैक्टिस में कम से कम 10 से 6 बार कर जाएंगे और कोशिश करें हर बार घुटना सीधा करने का प्रयास करें। धीरे से वापस आएंगे, वापस मध्य में पैर सीधे करें, कमर सीधी, उसी पोस्चर में आ जाएं। यहीं से ही बढ़ेंगे हम अर्ध तितली की ओर। अर्ध तितली आसन के लिए सबसे पहले पैर उठाएं, जंघा पे रखें एक पैर इस प्रकार से। ध्यान दें आपका तलवा सीलिंग की ओर हो। घुटने के नीचे हाथ रखेंगे, श्वास भरते हुए घुटने को ले जाएंगे छाती की ओर, श्वास छोड़ेंगे और वापस श्वास भरें नीचे की तरफ। ध्यान दें घुटना ज़मीन से टच हो जाए। श्वास भरें, घुटना छाती की ओर, श्वास छोड़ते हुए धरती की ओर। श्वास भरें वापस। इसी प्रैक्टिस को आप कर सकते हैं कम से कम 5 से 6 बार। सेल्फ प्रैक्टिस में 10 बार भी ले जा सकते हैं। अगर आपका मूवमेंट कम है तो इसे, इसे ज़्यादा करें ताकि मूवमेंट बढ़ जाए। यहीं से ही वापस आएंगे, पैर सीधा करेंगे और दूसरे पैर से अभ्यास शुरू करेंगे। घुटनों के नीचे हाथ, श्वास छोड़ते हुए छाती की ओर, श्वास भरते हुए ज़मीन से छू जाएगा घुटना। कर जाएंगे 5 से 6 बार। सेल्फ प्रैक्टिस में आप जान ही गए हैं, 10 बार तक ले जाएं। कमर सीधी रखने का अभ्यास करें इन सारी ही प्रैक्टिस में। यहीं से ही हम वापस आएंगे, पैर सीधे कर लें। अगला अभ्यास है श्रोणि चक्र, यानी नितंब के से चक्र बनाएंगे। अपना पैर उठाएं, वहीं जंघा के पास रखें जैसे पहले रखा था। एक हाथ से आप अपने एंकल्स को सपोर्ट देंगे, दूसरे से घुटने को। यहीं से ही पूरा एक चक्र बनाएंगे। श्वास भरते हुए नीचे की ओर, श्वास छोड़ते हुए ऊपर की ओर। पूरा गोलाकार घेर नहीं बनेगा, ओवल शेप बनेगा, लेकिन कोशिश करें जितना आप चक्र बना पाएँ उतना चक्र बना जाएं। छाती की ओर लाएं, ज़मीन की ओर से टच करते हुए पूरा ऊपर की ओर। यहीं से ही एंटी क्लॉकवाइज। सेल्फ प्रैक्टिस में आप इसे 5 से 6 बार कम से कम कर जाएं और कोशिश करें हर बार बड़ा चक्र बनाने का अभ्यास करें। यहीं से ही वापस आएंगे, दूसरा पैर उठा दें, दूसरे पैर से अभ्यास करेंगे। शुरू करें, पूरा घेर बनाएं, पूरा बड़ा चक्र छाती की ओर लाएं और ज़मीन से छूते हुए नीचे की ओर से ऊपर की ओर ले जाएं। बहुत ही सुंदर अभ्यास। यहीं से ही एंटी क्लॉकवाइज कर जाएंगे।
और धीरे से वापस। बढ़ते हैं अगली क्रिया की तरफ, जो कि है पूर्ण तितली आसन। पूर्ण तितली आसन के लिए दोनों पैरों की नमस्कार मुद्रा पेरिनियम रीजन के पास। आपस में पैरों को मिला लें इस प्रकार से। अपने पैरों के तलवे के अग्रभाग से आप अपने पैरों को पकड़ेंगे। आप ध्यान दें इसमें आपकी कमर सीधी हो, श्वास प्रश्वास चलता रहे। यहीं से ही आप ऊपर नीचे अपने पैरों को हिलाएंगे। घुटना पूरा ऊपर की तरफ ले जाएंगे और नीचे की तरफ। श्वास प्रश्वास चलता रहे। स्टार्टिंग में धीरे करेंगे, धीरे धीरे स्पीड तेज़ भी कर सकते हैं। जितना तेज़ अभ्यास करेंगे उतना मूवमेंट होगा, जितना मूवमेंट होगा उतना जॉइंट आपका हेल्दी रहेगा। यहीं से ही अपने दोनों हाथ घुटनों पे रख लें। एक बार हाथ की मदद से हम घुटने ऊपर ले जाएंगे और घुटने नीचे ले जाएंगे। पूरा ऊपर ले जाएं और यहीं से ही धकेलते हुए ज़मीन की ओर। कोशिश करें आपके घुटने ज़मीन को छू जाएं, नहीं छू रहे हैं तो कोई बात नहीं, प्रैक्टिस के दौरान आपके बढ़ते ही छूने लगेंगे। चलिए वापस ऊपर ले जाएंगे और एक आखिरी बार नीचे की ओर। यहीं से ही आ जाएं वापस दंडासन में। कमर सीधी, पैर सीधे और हाथ हथेलियों का रुख पीछे की ओर। चलिए बढ़ते हैं हाथों की ओर। सबसे पहली अब जो क्रिया है हाथों की हम जो करने जा रहे हैं वो है मुष्टिका बंध। मुष्टिका बंध के लिए दोनों अपने हाथ आगे उठाएंगे, उंगलियों को फैलाएंगे पूरा अच्छे से और मुष्टिका बनाएंगे। मुट्ठी बनाएं पूरी टाइटली और फिर श्वास छोड़ते हुए खोल दें। श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए मुष्टिका बना लें। पुनः श्वास भरें, हाथ खोल दें और श्वास छोड़ते हुए मुष्टिका बना लें। यह अभ्यास कम से कम आप पाँच से छः बार अपने सेल्फ प्रैक्टिस में कर सकते हैं। बढ़ा के दस बार या पंद्रह बार भी ले जा सकते हैं। जितनी आवश्यकता है उतना ही करेंगे। चलिए यहीं से ही वापस आ जाएंगे। अगली क्रिया की ओर बढ़ते हैं जो कि है मणिबंध नमन। मणिबंध नमन के लिए दोनों हाथ सीधे उठा दें। श्वास भरते हुए अपनी मणि को यानी कि कलाई को पीछे की ओर ले जाएंगे। श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर ले जाएं। यहीं से ही श्वास भरें, कम से कम पाँच से छः बार सेल्फ प्रैक्टिस में इसे भी कर जाएंगे। आवश्यकता अनुसार आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। यहीं से ही बढ़ेंगे अगली क्रिया की तरफ। नीचे आ जाएं वापस।
करने जा रहे हैं मणिबंध चक्र। मणिबंध चक्र के लिए दोनों हाथ उठा दें सामने की ओर, अंगूठा अंदर, उंगलियां ऊपर से रख दें, मणि बनाएं, मुष्टिका बनाएं और यहीं से ही मणि का, मणिबंध का चक्र बनाएंगे। श्वास भरते हुए मणि को घुमाएं और श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। क्लॉकवाइज कर जाएंगे, एंटी क्लॉकवाइज कर जाएंगे और फिर उसके बाद दोनों हाथों से ऑपोजिट डायरेक्शन में भी कर जाएंगे। सेल्फ प्रैक्टिस में इसे आप आवश्यकता अनुसार कर जाएं। ध्यान दें पूरी मूवमेंट हो, कलाइयाँ नीचे की साइड की तरफ नहीं मुड़ेंगी, कलाइयाँ सीधी रहेंगी, सिर्फ मुष्टिका घूमेगी। अगर आपको लगता है आपकी कलाई सीधी नहीं रह पाती है तो एक सिक्का रख सकते हैं आप अपनी कलाइयों पे और कोशिश करें वो गिरे ना। यहीं से ही धीरे से वापस आ जाएंगे मध्य में। बढ़ते हैं अगली क्रिया की ओर जो कि है कोहनी नमन। कोहनी नमन के लिए वापस हाथ उठाएंगे, हथेलियों का रुख आसमान की ओर, श्वास भरेंगे और श्वास छोड़ते हुए हथेलियां रख देंगे कंधों पे। पुनः श्वास भरेंगे, आगे की ओर ले जाएं और श्वास छोड़ते हुए कंधों पे रख दें। जितनी ही इजी प्रैक्टिस दिख रही हैं उतनी ही करने में मुश्किल। ध्यान दें आपके हाथ सीधे रहें, कोहनियाँ पूरी सीधी रहें, मणिबंध ना मुड़े और सिर्फ कोहनी ही मुड़े। यहीं से ही मध्य में आएंगे वापस। बढ़ते हैं अगली क्रिया की ओर जो कि है कोहनी चक्र। कोहनी चक्र के लिए हाथ उठाएं, एक हाथ उठाएंगे, दूसरे हाथ से सपोर्ट करेंगे इस प्रकार से और पूरा एक चक्र बना जाएंगे जितना हो सके। कोहनी को पूरा सीलिंग की ओर ले जाएंगे और फिर ज़मीन की ओर। बहुत ही सुंदर अभ्यास, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों कर जाएंगे। यहीं से ही दूसरे हाथ की तरफ बढ़ते हैं, धीरे से वापस मध्य में आए और दूसरी कोहनी मोड़ के अभ्यास शुरू करें, पूरा क्लॉकवाइज और फिर एंटी क्लॉकवाइज। ध्यान दें पूरा चक्र बनाएंगे, हो सकता है स्टार्टिंग में आपका आधा ही चक्र बने, अभ्यास के साथ साथ बढ़ाते बढ़ाते आप पूरा चक्र बना सकते हैं। यहीं से ही वापस आ जाएं मध्य में और अगली क्रिया की ओर बढ़े हैं, बढ़ते हैं जो कि है स्कंद चक्र। स्कंद चक्र के लिए वापस दोनों हाथ सामने की ओर उठाएं, हथेलियों को रख दें कंधे पे, कप शेप बनाते हुए दोनों कोहनियाँ मिला लें। कोहनियाँ मिलाने के बाद पूरा श्वास भरते हुए कोहनियों को ले जाएं आसमान की ओर और श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। पूरा चक्र बनाएंगे, हर बार कोहनियाँ आपस में मिलेंगी। ध्यान दें जितना बड़ा चक्र बनाएंगे उतना शोल्डर की मूवमेंट होगी और उतना आपको रिलैक्स फील होगा। यहीं से ही एंटी क्लॉकवाइज कर जाएंगे, कोहनियाँ मिलाएं और उल्टी तरफ से चक्र बना जाएं।
तीन से चार बार होने के बाद वापस मध्य में आएंगे। सेल्फ प्रैक्टिस में आप इसे दस से पंद्रह बार भी ले जा सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, आवश्यकता अनुसार। यहीं से ही मध्य में आएंगे। अगली क्रिया की ओर बढ़ते हैं, जो कि है ग्रीवा संचालन। ग्रीवा संचालन के लिए आप बैठ जाएंगे सुखासन में। अगर आपको कमर में दर्द हो गया है इस आसन में बैठे-बैठे, तो आप सुखासन में भी बैठ सकते हैं। ग्रीवा संचालन की सबसे पहली क्रिया करने जा रहे हैं। सबसे पहली क्रिया है, पूरा श्वास भरेंगे, हाथों को रखते हैं अपने घुटनों पे। पूरा श्वास भरें, सिर को ऊपर की ओर, ऊपर की तरफ उठा दें, छत की तरफ देखें और श्वास छोड़ते हुए ठुड्डी को लगा दें कंठकूप से, यानी कि चिन को लगा दें चेस्ट से। पूरा श्वास भरें, पूरा ऊपर देख जाएं और श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। ध्यान दें आपके इसमें शोल्डर आगे की तरफ झुके ना रहें, कमर व गर्दन पूरी सीधी हो। जितना आप इस बात का ध्यान रखेंगे उतनी मूवमेंट बेहतर होगी। यहीं से ही मध्य में आएंगे, इसका दूसरा भाग करने के लिए तैयार हो जाएं, जो कि हम शुरू करेंगे। कानों को आपको टच करना है अपने शोल्डर से। शुरू करें, श्वास भरें मध्य में, श्वास छोड़ते हुए कान को ले जाएं कंधे के पास। Side to side neck drop रहेगा। श्वास भरें मध्य में, श्वास छोड़ते हुए ड्रॉप कर दें दूसरी साइड। स्टार्टिंग में हो सकता है आपका कम ड्रॉप हो, हो सकता है मूवमेंट ही ना हो, हो सकता है आप आगे की ओर झुकाएं अपनी गर्दन। कोशिश करें सिर्फ साइड में ही झुका जाएं। जितनी क्रिया देखने में आसान, करने में उतनी मुश्किल। यहीं से ही वापस मध्य में आएंगे, दूसरी क्रिया की तरफ बढ़ेंगे। सिर को घुमाएंगे, श्वास भरें मध्य में, सिर को घुमा दें सीधी तरफ श्वास छोड़ते हुए। पूरा चक्र बनाएं और दूसरी तरफ से भी कर जाएंगे। ध्यान दें चक्र बनाते हुए आपकी आंखें खुली रहें। वापस चक्र पूर्ण होने पे मध्य में आएंगे और यहाँ पे ही हमारी पूर्ण होती है क्रिया पवन मुक्त आसन श्रृंखला ए, जो हम लाए थे सीरीज़ वन। अब हम बढ़ते हैं आसनों की तरफ। आसनों की तरफ बढ़ने से पहले सबसे पहले आप स्थिति ले लें, खड़े हो जाएं समस्थिति में, कमर व गर्दन सीधी, अपनी पूरा शरीर को देख जाएं, पैर मिले रहें, हाथ जंघा के पास रहेंगे। शुरू करेंगे सबसे पहले ताड़ासन से। ताड़ासन के लिए आप सांस श्वास भरें, हाथों को सामने की ओर लाएंगे, उंगलियां आपस में मिला लें, हाथों को पलट दें और श्वास भरते हुए हथेलियों को ऊपर की ओर ले जाएं। पूरा शरीर को ऊपर तानेंगे, घुटनों के भाग से भी ताने, कोहनी से भी ताने, कमर से भी ताने। जितनी अच्छी स्ट्रेचिंग उतना आपके जॉइंट्स में गैप आएगा, जितना गैप आएगा उतना ही आपको लाभ होगा अपने कोहनी, घुटने या कमर के दर्द में। यहीं से ही वापस मध्य में आएंगे।
ध्यान दें, इस आसन में आप एड़ी भी उठा सकते हैं। अगर आपको दर्द होता है एंकल में तो एड़ी ना उठाएं। यहीं से ही बढ़ते हैं हम तिर्यक ताड़ आसन की ओर। तिर्यक ताड़ आसन के लिए पुनः सीधे खड़े हो जाएं, उंगलियों को आपस में मिला लें, हथेलियां पलट दें। श्वास भरते हुए हाथ ऊपर उठा दें और इस बार श्वास छोड़ते हुए हम झुक जाएंगे सीधी तरफ। श्वास भरें मध्य में और श्वास छोड़ते हुए उल्टी तरफ मुड़ जाएं। ध्यान दें, साइड बेंडिंग होगी, फॉरवर्ड बेंडिंग बिल्कुल ना करें। मध्य में आएंगे। इसको आप प्रैक्टिस को दस से पाँच, दस से बीस बार भी कर सकते हैं, लेकिन शुरुआत में आप इसे पाँच से छः बार ही करें अपने सेल्फ प्रैक्टिस में। वापस उल्टी तरफ से करने के बाद मध्य में आएंगे और समस्थिति। यहीं से ही बढ़ते हैं हम अगले आसन की ओर। अगला आसन है त्रिकोण आसन। त्रिकोण आसन के लिए दोनों पैरों में अंतर कर देंगे, कंधों से दुगना अंतर। अपने हाइट के अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हैं। यहीं से ही सीधे पंजे को घुमा दें सीधी तरफ। श्वास भरें, दोनों हाथों को साथ से उठाएं, हथेलियों को रुख सामने की ओर। श्वास छोड़ते हुए कमर के निचले भाग से झुक जाएंगे सीधी तरफ। साइड बेंडिंग रहेगी, फॉरवर्ड बेंडिंग बिल्कुल नहीं होगी। हाथ एक सीध में, सिर का रुख छत की ओर। श्वास प्रश्वास चलता रहे। धीरे से गर्दन सीधी करें, कमर सीधी करें, हाथ नीचे ले आएं, पंजा सीधा कर लें। दूसरी ओर से कर जाएंगे, घुमा दें अपनी एड़ी उल्टे पैर की उल्टी तरफ। श्वास भरें, दोनों हाथों को उठाएं सामने की ओर। श्वास छोड़ते हुए मुड़ जाएं उल्टी तरफ। सिर का रुख आसमां की ओर। दोनों हाथ एक सीध में देख जाएंगे अपने पूरे पोस्चर को। श्वास प्रश्वास चलता रहे। बहुत ही सुंदर अभ्यास। यहीं से ही वापस सिर सीधा करें, मध्य में आएंगे, पैर को सीधा कर लें और वापस समस्थिति। चलिए, ये हो गए खड़े होने वाले अभ्यास। हम बढ़ते हैं बैठने वाले आसनों की ओर। बैठने वाले आसनों के लिए बैठ जाएंगे सबसे पहले दंड आसन में। दंड आसन वही आसन है जो सबसे पहले हमने धारण करा था। पैर सीधे, कमर सीधी। हथेलियां इस बार नितंबों के साथ रहेंगी, हथेलियां का रुख सामने की ओर, कमर सीधी रहेगी। यह आसन जितना देखने में आसान, करने में उतना ही मुश्किल। कोशिश करें हर बार आपकी कमर सीधी ही रहे। यहीं से ही बढ़ते हैं हम अपने बैठने वाले पहले आसन की ओर, जो कि है वज्रासन। वज्रासन के लिए एक एक पैर करके मोड़ें अपना, नितंबों की तरफ एड़ी ले जाएं।
बिग टो यानी कि आपके अंगूठा आपस में मिला रहेगा, एड़ियों में अंतर रहेगा, उस अंतर पे आप बैठे हैं। श्वास प्रश्वास चलता रहे। हो सकता है इस आसन को करने में आपको घुटनों में दर्द बढ़ जाए, तो जिनको घुटनों में दर्द बढ़ता है वो ना करें। अर्थराइटिस के क्योंकि डिफरेंट टाइप्स हैं तो ये कुछ ही टाइप्स में लाभकारी है। यहीं से ही बढ़ते हैं हम अपने अगले आसन की ओर, जो कि है उष्ट्रासन। इसी आसन में बने रहें, आ जाएंगे घुटनों पे। घुटनों में अंतर कर लें नितंबों जितना, पंजों में भी अंतर रहेगा उतना ही। पूरा श्वास भरेंगे, हाथ सामने की ओर उठा दें और श्वास छोड़ते हुए एक एक करके अपने हाथ रख दें पंजों पे। ध्यान दें, आराम से करेंगे। एड़ियों पे रख दें अपने हाथ। पूरा अगर आप कर सकते हैं अपना हथेली पंजों पे ले जाएंगे तो बहुत ही सुंदर अभ्यास होगा, लेकिन शुरुआत में जितना हो पाए उतना ही करेंगे। नेक ड्रॉप रख के अगर आपको चक्कर आते हैं तो गर्दन भी सीधी कर सकते हैं। धीरे धीरे एक एक करके हाथ आगे की ओर लाएंगे और वापस मध्य में आएंगे। बैठ जाएंगे वापस अपनी एड़ियों पे। चलिए बढ़ते हैं अगले आसन की ओर, जो कि है उष्ट्रासन का काउंटर पोज, शशक आसन। शशक आसन के लिए दोनों घुटनों में अंतर कर लें। ध्यान दें इस स्थिति में भी आपके बिग टो आपस में टच रहेंगे। श्वास भरते हुए हाथों को सामने रखें ज़मीन पर और श्वास छोड़ते हुए हाथों को धकेल दें आगे की ओर। पूरे छाती वाले भाग को लगा दें ज़मीन से, चिन ज़मीन से लग जाएगी, नहीं लग रही है तो माथा लगा दें। ध्यान दें नितंब टच रहेंगे आपके एड़ी से। पूरा शरीर को खींचेंगे, अपने कमर की मसल्स को खींचेंगे। यह आसन हमने इजी वे में करा है। अगर आपकी कमर की मांसपेशियां टाइट हैं तो आप टफ तरीके से भी कर सकते हैं। एक बार टफ से कर जाएंगे हम, वापस मध्य में आएंगे श्वास भरते हुए। इस बार हम अपने हाथ उठा देंगे ऊपर की ओर और श्वास छोड़ते हुए ध्यान दें कमर की मांसपेशियां टाइट रखें, एब्स टाइट रखें। श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे आगे की ओर जाएं। इस प्रकार से करने से यह आसन आपके मांसपेशियों को मजबूत करेगा, कमर के मसल्स को मजबूत करेगा। आपके हड्डियों पे अगर ज़्यादा वजन पड़ता है तो नहीं पड़ेगा। श्वास प्रश्वास चलता रहे। इसी के साथ धीरे से वापस आएंगे मध्य में और एक एक करके पैर खोल लेंगे। सामने की ओर पुनः दंडासन की स्थिति। हम बढ़ रहे हैं अपने अगले आसन की ओर। अगला आसन जो कि है गोमुख आसन। गोमुख आसन के लिए आप अपना सबसे पहले एक पैर उठाएंगे, सीधे पैर की एड़ी उल्टे नितंब के पास, उल्टे नित, उल्टी एड़ी सीधे नितंब के पास।
दोनों घुटने एक सीध में रहेंगे। नहीं रख पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, जितना अभ्यास अभी हो पा रहा है उतना ही करेंगे। जो पैर ऊपर है वही हाथ उठा देंगे ऊपर की ओर और यहीं से ही ले जाएंगे कमर की ओर। इसको दूसरे हाथ से पकड़ लेंगे, दोनों हथेलियों को आपस में पकड़ेंगे। शुरुआत में हो सकता है आप पकड़ ना पाएँ, लेकिन अभ्यास बढ़ा के धीरे धीरे पकड़ने की कोशिश। पूरा चेस्ट ओपन रखेंगे, कमर सीधी रखेंगे। ध्यान दें कमर आगे की तरफ ना झुकी हो, आपका दोनों नितंबों पे समान बटा हो। अगर नहीं बटा है तो बांट लें, क्योंकि हो सकता है आप किसी नितंब की नर्व को पिंच कर दें और आपको बाद में पूरे पैर में दर्द भी हो सकता है। वापस आने के लिए धीरे धीरे हाथ जैसे आए थे वैसे ही ले जाएंगे और एक एक करके पैर खोल लेंगे। इस आसन का काउंटर पोज भी करेंगे। काउंटर पोज जो कि है उल्टी तरफ से, उल्टी तरफ से भी आसन कर जाएं। जो पैर ऊपर था इस बार वो नीचे रहेगा, जो पैर नीचे था इस बार वो ऊपर रहेगा। जो हाथ पैर ऊपर है वही हाथ ऊपर ले जाएं और पकड़ लें दूसरे हाथ से। श्वास प्रश्वास चलता रहे और धीरे से आ जाएंगे मध्य में। चलिए बढ़ते हैं अगले आसन की ओर जो कि है वक्र आसन। वक्र आसन के लिए सबसे पहले आप अपने सीधे पैर उठाएं, सीधे पैर का पंजा घुटने के साथ में रख दें, उल्टे पैर के घुटने के साथ। यहीं से ही जो पैर उठाया है दूसरा हाथ उठाएंगे। श्वास छोड़ते हुए इंटरलेस करेंगे, अपने घुटने के बाहरी भाग पे रखें अपनी कोहनी को, हथेली को रख दें ज़मीन पे, दूसरा हाथ रहेगा कमर के पीछे और ट्विस्ट करें, सिर को भी पीछे घुमा दें। श्वास प्रश्वास चलता रहे, देख जाएं आपके कंधे एक सीध में हो, चेस्ट पूरी ओपन हो। जितनी बेहतर ट्विस्टिंग होगी उतना ही ये कमर के लिए लाभकारी होगा। धीरे से सिर सीधा करेंगे, कमर सीधी करेंगे, वापस आएंगे मध्य में और दूसरी ओर से भी ये आसन कर जाएंगे। ध्यान दें अगर हर बार आप उल्टी ओर से करते हैं तो सीधी ओर से भी उतनी ही बार करेंगे। और आसन में रुकने के बाद श्वास प्रश्वास चलता रहेगा। बहुत ही सुंदर अभ्यास। देख जाएंगे अपनी कमर सीधी करने की कोशिश, श्वास प्रश्वास चलता रहे। आसन को आप होल्ड करें कम से कम 30 सेकेंड, शुरुआत में बढ़ा के 1 मिनट भी कर सकते हैं। वापस आने के लिए सिर धीरे से सीधा करेंगे, कंधे सीधे करेंगे और धीरे धीरे हाथ जैसे लाए थे वैसे ले जाएं, पैर को भी सीधा कर दें। चलिए हो गए हमारे बैठने वाले आसन। लेट जाएंगे हम पेट के बल।
पेट के बल आने के बाद आप सबसे पहले आसन का जो चयन करेंगे वो है मकरासन। मकरासन के लिए सबसे पहले आप दोनों हाथों को उठाएं, सिर के नीचे रखें, एक हाथ को अपने दूसरे हाथ के ऊपर रखें, सिर को उसके ऊपर रेस्ट करेंगे, दोनों पैरों में अंतर रहेगा, एड़ी का रुख एक दूसरे की ओर, पंजों का रुख बाहर की ओर। अगर आपको लगता है कि आपका सिर दर्द हो रहा है नीचे ड्रॉप करके, तो साइड में भी आप रख सकते हैं। मकरासन के बाद पेट के लेटने बल आसन, पेट ने, पेट के लेट, पेट के बल लेटने वाले आसनों में सबसे पहले आप मक-, मकरासन से ही शुरुआत करते हैं, लेकिन शुरू करते हैं हम दूसरे आसन से। तो हाथ नीचे कर लें, दोनों तरफों के साथ ले आएँ, पैरों, पैरों को मिला लें। ये हमारी लेटने वाली समस्थिति है। कोई भी आसन आप लेटने वाला कर रहे हैं तो सबसे पहले इस स्थिति में आएंगे वापस। यहीं से ही शुरू करेंगे हम भुजंग आसन। भुजंग आसन के लिए अपनी हथेलियां रख दें चेस्ट के पास, छाती वाले भाग के पास, कोहनियों का रुख ऊपर की ओर, एड़ियां मिली रहेंगी। श्वास भरें, सिर को ऊपर की ओर ले जाएं, नाभि वाले भाग तक उठा देंगे, उससे ज़्यादा ना उठाएं। कोहनी वाला भाग इसी तरह से मुड़ा रहेगा। 70% वेट कमर पे, 30% हाथों पे। यह आसन कमर की मांसपेशियों को मजबूत करता है। श्वास प्रश्वास चलता रहे। आपकी दृष्टि जो है वो भ्रूमध्य दृष्टि रहेगी। भ्रूमध्य यानी कि दोनों बाहों के बीच में आप देखेंगे। वापस आने के लिए धीरे से दृष्टि सामान्य करेंगे और सिर नीचे ले आएंगे और पुनः विश्राम करें। हाथों को नीचे ले आएं। आ जाएंगे धीरे से कमर के बल। कमर के बल लेट जाएं। जैसी स्थिति में है उसी स्थिति में आप घूम जाएंगे। अब हम करने जा रहे हैं कमर के बल लेटने वाले आसन। सबसे पहला जो आसन है कमर के बल लेटने वाला वो है पवन मुक्त आसन। पवन मुक्त आसन के लिए दोनों पैर उठाएं। ध्यान दें आपकी हथेलियां ज़मीन से लगी रहेंगी, दोनों पैर आपस में मिले रहेंगे। इस प्रकार से उठाने के बाद घुटने मोड़ेंगे और शिन बोन पकड़ लेंगे, यानी घुटने से नीचे वाला भाग। उंगलियों को आपस में मिलाएं इस प्रकार से। श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए घुटनों को ले जाएं छाती वाले भाग की ओर, सिर उठा दें नासिका को दोनों घुटनों के बीच में। ध्यान दें अगर आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है तो सिर आप नहीं उठाएंगे। धीरे से वापस सिर को नीचे करें, पैर सीधे कर लें, जिस प्रकार से गए थे उसी प्रकार से वापस आ जाएंगे।
यहीं से ही हम एक आखिरी आसन की ओर बढ़ रहे हैं। एक आखिरी आसन जो है हमारा वो है झूलन लुढ़कन आसन। झूलन लुढ़कन आसन के लिए सबसे पहले आप दोनों पैर जिस प्रकार से उठाए थे उसी प्रकार से उठा जाएंगे। घुटने मोड़ें, उसी प्रकार से अपने पकड़ लें शिनबोन को जिस प्रकार से पहले पकड़ा था। अब साइड टू साइड लुढ़केंगे हम, सीधी तरफ घूमेंगे और उल्टी तरफ घूमेंगे। ध्यान दें कोनी टच हो जाए ज़मीन से और कोनी से पुश करते हुए दूसरी साइड भी ले जाएं। फॉरवर्ड बैकवर्ड भी करेंगे, यानी कि सामने की ओर उठेंगे और नीचे की ओर वापस आएंगे। हो सकता है आप शुरुआत में ये अभ्यास ना कर पाएँ, आपके पेट की मांसपेशियों में इतनी जान ना हो, जितना हो पाए उतना ही अभ्यास करेंगे। और यहीं से ही धीरे से वापस। यह अभ्यास कमर के मांसपेशियों को रिलैक्स करता है। आपसे जितना हो पाए उतना ही करेंगे। चलिए, यहीं से ही अगर आप, हो सकता है आप आसनों के बाद थक गए हों तो विश्राम कर सकते हैं, लेकिन हम वापस आएंगे, अभ्यास का अंत करेंगे, बैठ जाएंगे सुखासन में। दोनों हाथों की ज्ञान मुद्रा, कमर व गर्दन सीधी, श्वास प्रश्वास चलता रहे। एक ओम उच्चारण के बाद हम प्रार्थना करेंगे। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। धीरे से आंखें बंद रखें, हाथों की नमस्कार मुद्रा वक्षस्थल के आगे, हाथों में घर्षण करें, कप शेप बनाते हुए आंखों पे रखें और धीरे से वापस।
तो ये तो थी हमारी आज का बहुत ही मतलब एक इम्पॉर्टेंट सेशन जिसमें हमने जाना है वो सभी आसनों के बारे में, क्रियाओं के बारे में, जिन्हें करके आप अर्थराइटिस को प्रिवेंट कर सकते हैं और अगर कुछ हद तक इस समस्या से जूझ रहे हैं तो भी आप इनमें से कई क्रियाओं को कर सकते हैं। लेकिन हम हमेशा आपको यही एडवाइस देंगे कि जब भी आप पहली बार कोई भी योगासन ट्राई करें, कोई भी क्रिया ट्राई करें, तो मेक श्योर कि आप योग इंस्ट्रक्टर की प्रेजेंस में ही उन्हें करें, क्योंकि कई बार इसका ऑपोजिट इफेक्ट या रिएक्शन भी देखने को मिल जाता है।
तो मैम हमने इतने सारे जो आसन क्रियाएँ देखी और आपने बहुत सारे पोस्चर्स बताए और किस तरीके से बॉडी को अ, मतलब उस तरीके से बॉडी की एक शेप और पोस्चर होना चाहिए, वो सब आपने बताया। मैं यहाँ यहाँ पर आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगी कि मैंने अक्सर देखा है कि जब लोगों को आर्थराइटिस या जॉइंट की प्रॉब्लम्स होती है, पेन, इन्फ्लेमेशन, स्वेलिंग, तो फिजियोथेरेपी का भी सहारा लिया जाता है। तो क्या जो योगासन और क्रियाएँ आज हमने की हैं, क्या वो फिजियोथेरेपी का कहीं न कहीं एक रिप्लेसमेंट माना जा सकती है?
जी, आपका बहुत ही अच्छा सवाल है। फिज़ियोथेरेपी अपने आप में एक अलग ही प्रैक्टिस है। डॉक्टर्स फिज़ियोथेरेपी का प्रॉपर कोर्स करते हैं, उसमें आपके प्रॉपर जॉइंट्स पे ध्यान दिया जाता है, आपकी प्रॉपर मूवमेंट्स पे ध्यान दिया जाता है। लेकिन योगाभ्यास जो कि सालों से चला आ रहा है, ये प्रैक्टिसेस आपकी अलग हैं। लेकिन कई बार देखा जाता है जो फिज़ियोथेरेपिस्ट कराते हैं मूवमेंट, वही आसन हम करते हैं, वही मूवमेंट्स हम करते हैं। लेकिन ध्यान दें, आप चाहे फिज़ियोथेरेपी चूज़ करें या फिर आसन करने खुद आसन चूज़ करें, तो डॉक्टर के गाइडेंस में ही चूज़ करें और अभ्यास करने से पहले आप ध्यान दें कि आप किसी योगा इंस्ट्रक्टर के उस निर्देशों में ही करें। बाद में आप खुद से भी कर सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में हमेशा सपोर्ट रहना चाहिए।
जी, और हम अक्सर देखते हैं कि कोलोकियल लैंग्वेज यानी आम बोलचाल की भाषा में अक्सर कहा जाता है कि अ, घुटनों में दर्द है तो शायद घुटनों की ग्रीस ख़त्म हो गई है, कार्टिलेज ख़त्म हो गया है और कई बार ये कहते हैं कि डाइट में देसी घी को अगर हम शामिल कर लें तो काफ़ी हद तक वो कार्टिलेज अपने आप बनने लग जाता है या वो सो कॉल्ड जो ग्रीस है वो अपने आप घुटनों में बनने लग जाती है। ये कितना सही है, कितना गलत, ये प्लीज़ आप बताएँ क्योंकि आजकल हमने देखा है कई यंगस्टर्स तो देसी घी से बचते भी हैं। तो इसके बारे में थोड़ा ज़रूर बताएँ।
जी। जी, बहुत ही अच्छा सवाल है। जैसा कि आप जानते हैं बहुत सारे लोग देसी घी, चिकनाई से बचते हैं।
हुँ।
चिकनाई से बचना है तो आप डीप फ्राइड फूड से बचें, ना कि घी से। आयुर्वेद में घी को रामबाण माना गया है, यानी आप घी का कंजम्पशन बिल्कुल रखें। ये आपके बॉडी में लुब्रिकेशन का काम करता है, आपके जॉइंट्स में लुब्रिकेशन का काम करता है, आपका डाइजेशन बेटर करता है, आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, आपको जॉइंट्स इश्यूज़ नहीं होंगे जो कि एज बढ़ने के साथ होते हैं। तो जी बिल्कुल, ये आपके जॉइंट्स में जो घी है वो हो सकता है आपके कंजम्पशन से थोड़ा इफ़ेक्ट पड़े, लेकिन ध्यान दें आप अपना लाइफस्टाइल भी एक्टिव रखेंगे, सिर्फ घी खाने से, बैठे रहने से नहीं होगा। घी खाएं, लाइफस्टाइल बेटर करें और स्वस्थ रहें।
जी, एब्सोल्युटली आप अपने लाइफ़स्टाइल को बेटर करें और मेक श्योर कि आपको सैचुरेटेड फैट्स और अनसैचुरेटेड फैट्स का डिफरेंस पता हो कि कौन से चिकनाई वाले पदार्थ आपको अवॉइड करने हैं और कौन से आपके गुड कोलेस्ट्रॉल के लिए अच्छे हैं और कौन से लुब्रिकेशन के लिए अच्छे हैं। मैम अब समय तो हो चला है कि हम सेशन को यहाँ पर रैप अप करें, लेकिन उससे पहले कुछ टिप्स, कुछ डेली टिप्स मैं आपसे चाहूँगी कि जो हम अपने एक रूटीन लाइफस्टाइल में इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे हमारा बैठना कितनी देर होना चाहिए, कितनी देर हमें काम के बीच वॉक करना चाहिए, क्योंकि कॉर्पोरेट जॉब्स में ऐसा होता है कि हमारे जो नेक की बेंडिंग होती है वो भी ऐसी होती है स्क्रीन पर, लैपटॉप पर, कि हमें नेक में स्ट्रेन आ जाता है, हम चलते नहीं हैं, बैठे-बैठे खाते हैं और जिससे ओबेसिटी होती है और कहीं ना कहीं वो हमारे घुटनों पर या हमारे बाकी के जॉइंट्स पे भी असर डालता है। तो कुछ टिप्स आप हमारे साथ प्लीज़ शेयर कीजिए।
हाँ जी, सबसे पहले तो लाइफ़स्टाइल चेंजेस आपको करने होंगे। अगर आपका लाइफ़स्टाइल ख़राब है, यानी कि गलत समय पे उठ रहे हैं, गलत समय पे सो रहे हैं, तो अपनी सर्केडियन क्लॉक ठीक करें, ठीक समय पे सोएँ, यानी कि 10 के आसपास आपको सो जाना चाहिए, उठ जाना चाहिए 6 बजे के आसपास। आमतौर की ज़िंदगी में कोशिश करें ब्रह्म मुहूर्त में भी उठ सकते हैं। उठने के बाद आपको आजकल डिवाइस बिल्कुल नहीं चलाने हैं। बहुत देखा जा रहा है यंगस्टर्स फ़ोन उठाते हैं, सीधा डिवाइस चेक करते हैं या डेली एक्टिविटी में काम के उसमें एंगेज हो जाते हैं। बिल्कुल ना हो। उठने के बाद शांति से आप उठें, पानी पिएँ, उसके बाद सारी एक्टिविटीज़ करने के बाद आप थोड़ा-सा अभ्यास ज़रूर करें। अपने जॉइंट्स को ओपन अप करें, थोड़ी मूवमेंट करें, जिस भी प्रकार का अभ्यास करते हैं आप, उस प्रकार का अभ्यास करें। उसके बाद अपनी डेली एक्टिविटी जब स्टार्ट करें, आपने कहा जैसा कि हम डेस्क जॉब आजकल बहुत है, तो उसमें सिर झुका रहता है।
हम्म।
ध्यान दें जब आप बैठते हैं एक लंबे पीरियड के लिए, तो बीच-बीच में उठ के थोड़े बहुत मूवमेंट्स बहुत ही ज़रूरी हैं। उस वजह से आजकल लोगों को जॉइंट पेन के साथ-साथ सर्वाइकल, सियाटिका बहुत सारी तकलीफ़ें हो रही हैं। तो ध्यान दें कि आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखें।
एब्सोल्युटली। तो ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ टिप्स हैं जिन्हें फॉलो करके आप अपना ध्यान रख सकते हैं, अपने लाइफस्टाइल को बेहतर बना सकते हैं। और इसी के साथ ही हम धन्यवाद देना चाहेंगे हमारे योग इंस्ट्रक्टर का, miss Rudrakshi Tomar. Thank you so much ma'am. और साथ ही साथ हमारे योग डेमोन्स्ट्रेटर मिस्टर पुलकित नारायण का, जिन्होंने इतने अच्छे पॉस्चर्स हमें करके दिखाए। Thank you so much. So viewers and students, अब समय है आपसे विदा लेने का, लेकिन हम आपसे फिर मिलेंगे एक ऐसे ही रेलेवेंट इशू के साथ। प्लीज़ अपने क्वेश्चंस हम तक पहुंचाते रहें, अपना feedback भी हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो फिलहाल के लिए मैं हरप्रीत कौर आपसे लेती हूँ विदा। नमस्कार।